नमस्कार, आपके तारे में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Praveen Mishra। आइए जानते हैं आज का दिन आपका कैसा बीतेगा, सितारे आपके लिए क्या लेकर आए हैं। शुरू करते हैं आज के पंचांग से। आज 11 सितंबर है, दिन सोमवार है, भाद्रपद मास चल रहा है, कृष्ण पक्ष है, द्वादशी तिथि रहेगी रात ग्यारह बजकर बावन मिनट तक, फिर त्रयोदशी तिथि शुरू हो जाएगी। पुष्य नक्षत्र रहेगा रात को आठ बजकर एक मिनट तक, फिर आश्लेषा नक्षत्र शुरू हो जाएगा। चंद्रमा कर्क राशि में गोचर कर रहे हैं, भगवान सूर्य सिंह राशि में विराजमान है। आज अभिजीत मुहूर्त का समय होगा सुबह ग्यारह बजकर तिरपन मिनट से दोपहर बारह बजकर तिरालीस मिनट तक। राहु काल का समय होगा सुबह सात बजकर सैंतीस मिनट से सुबह नौ बजकर ग्यारह मिनट तक। जो भी जरूरी काम, महत्वपूर्ण काम आपको करना है, आप अभिजीत मुहूर्त में करेंगे तो कार्यों के सफल होने की संभावना ज़्यादा रहेगी। राहु काल शुभ नहीं माना जाता है, इसलिए राहु काल में कोई भी जरूरी काम ना करें। दिशा शूल है पूर्व दिशा, तो पूर्व दिशा की ओर लंबी दूरी की यात्रा ना करें। चलिए शुरू करते हैं आपका राशिफल। सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वालों के मन में उत्साह और बढ़ेगा, कामकाज में सफलता मिलेगी, जीवन में सुख बढ़ेगा, खर्चे भी आपके बढ़ेंगे। जिन लोगों को जॉब कर रहे हैं उन्हें प्रमोशन मिल सकता है, प्रमोशन का योग बन रहा है, समय ठीक है, इसका लाभ उठाएं। शुभ रंग केसरिया। उपाय, भगवान शिव को जल अर्पित करें। वृष राशि। वृष राशि वालों का मान यश और बढ़ेगा, मन की परेशानी दूर होगी, धन लाभ का योग बन रहा है, करियर में सफलता मिलेगी। इलेक्ट्रॉनिक सामान खरीदने के लिए दिन अच्छा है। शुभ रंग क्रीम कलर। उपाय, दुर्गा चालीसा का पाठ करें। मिथुन राशि। धन की प्राप्ति का योग है, मित्रों से मदद मिलेगी, परिवार में सुख शांति बढ़ेगी, सेहत आपकी ठीक रहेगी। आज सहकर्मियों पर शक ना करें। शुभ रंग हरा। उपाय, भगवान गणेश की आरती करें।
कर्क राशि, विदेश से लाभ का समाचार मिलेगा। मन की परेशानियां दूर होंगी। कार्य क्षेत्र में फायदा होगा। सेहत आपकी ठीक रहेगी। कहीं घूमने जाने की योजना बनेगी। शुभ रंग सफेद। उपाय, ओम नमः शिवाय का 108 बार जाप करें। सिंह राशि, सिंह राशि वालों की नेतृत्व क्षमता और बढ़ेगी। भाग्य का साथ मिलेगा। संतान को लेकर चिंता रहेगी। कोई बात अपने परिवार वालों से कहना चाहते हैं तो अवश्य कह दें। अपनी जिम्मेदारियों को निभाने में पीछे ना रहें। शुभ रंग नारंगी। उपाय, हनुमान चालीसा का पाठ करें। कन्या राशि, व्यापार में लाभ का योग बन रहा है। उधार लेन देन से बचना होगा। जीवन साथी के सहयोग से काम बनेंगे। कार्य क्षेत्र में आगे बढ़ने के अवसर मिलेंगे। आज क्रोध ना करें, गुस्से से बचें। शुभ रंग बैगनी। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। अब वक्त हो गया है सवाल लेने का। यदि आपके मन में भी सवाल हो तो आप भी पूछ सकते हैं। उसके लिए आप अपनी बर्थ डिटेल, जन्म की तारीख, जन्म स्थान, जन्म समय लिखिए और सवाल लिखकर कमेंट में छोड़ दीजिए। वहाँ से हम आपके सवाल उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। अभी जिनका सवाल ले रहे हैं उनका नाम आपको बताते हैं। सवाल ले रहे हैं रितु सिंह का। रितु सिंह जी ध्यान से सुनिएगा। इनकी डेट ऑफ बर्थ है 18 अप्रैल उन्नीस सौ संतानवे, सुबह ग्यारह बजकर बीस मिनट, मुंबई महाराष्ट्र का जन्म है। इनका सवाल है कि इनकी मैरिज कब होगी। रितु जी, जो आपने बर्थ डिटेल बताई है उस आधार पर आपकी कुंडली तैयार है। अभी आपकी कुंडली आपको दिखाते हैं। आपकी मिथुन लग्न की कुंडली है और सिंह राशि है। आपका जन्म मघा नक्षत्र के चतुर्थ चरण में हुआ है। इस समय आपकी चंद्रमा की महादशा चल रही है जो जून 2023 से शुरू हुई है और ये जून 2033 तक चलेगी। और चंद्रमा की महादशा में चंद्रमा की ही अंतर्दशा चल रही है जो जून 2023 से अप्रैल 2024 तक चलेगी। आइए आपकी कुंडली आपको दिखाते हैं। देखिए, आपकी कुंडली में जहां ये 3 नंबर लिखा हुआ है ये है मिथुन लग्न, और मिथुन लग्न का स्वामी बुध 15 डिग्री का अस्त है, वक्री है, सूर्य और शुक्र के साथ 11वें घर में बैठा है। मैरिज के लिए देखते हैं सातवां घर। सातवें घर का स्वामी है बृहस्पति और ये 24 डिग्री का अष्टम स्थान में बैठा हुआ है। आपकी कुंडली के हिसाब से मैरिज का समय बनेगा अप्रैल 2024 से। अप्रैल 2024 से लेकर के और मई 2025 के बीच में शादी फिक्स हो जाएगी। अभी से आप तैयारी शुरू कर दीजिए, अच्छा जीवन साथी की तलाश शुरू कर दीजिए और जो टाइम बताया आपको अप्रैल 2024, उसके बाद डिसीजन लेंगे तो आपके फैसले सही साबित होंगे। उपाय क्या करें जिससे जो शादी में बाधाएं आ रही हैं वो दूर हों और आपका विवाह अच्छा हो? पहला उपाय, हर बृहस्पतिवार के दिन आप चने की दाल पहले से भिगो करके रख लें और भीगी हुई चने की दाल गौ माता को खिलाएं। कम से कम एक किलो चने की दाल गौ माता को खिलाना है। दूसरा उपाय, नियमित रूप से प्रतिदिन भगवान शिव को जल चढ़ाएं, भोलेनाथ को जल चढ़ाइए और उनकी आरती करिए और प्रार्थना करिए कि हे भोलेनाथ, हे महादेव, हमारे विवाह में जो बाधाएं आ रही हैं उनको दूर करें और जल्दी विवाह हो जाए। और मंत्र नोट कर लीजिए, बहुत सरल मंत्र है, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। इस मंत्र का तुलसी की माला से ग्यारह माला प्रतिदिन अपने घर में बैठ करके, अपने घर के मंदिर में या किसी भी स्थान में बैठ करके इस मंत्र का जाप करिए। जाप करने का आसन, जाप करने का स्थान और जाप करने का समय एक ही रखें, यानी जिस समय एक दिन जाप कर रहे हैं अगले दिन भी उसी समय करना है। इस नियम के साथ आप करेंगे तो जो भी बाधाएं आ रही हैं सब दूर होंगी और आपकी अच्छी शादी हो जाएगी। तो यदि आपके मन में भी सवाल हो तो आप भी पूछ सकते हैं। उसके लिए आप अपनी बर्थ डिटेल, जन्म की तारीख, जन्म स्थान, जन्म समय लिखिए और सवाल लिखकर कमेंट में छोड़ दीजिए। वहाँ से आपके सवाल उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। अब बात तुला राशि की। तुला राशि वालों का खर्च बढ़ेगा, करियर आगे बढ़ाने के अवसर मिलेंगे, धन लाभ होगा, रिश्तेदारों के साथ संबंधों में मधुरता बढ़ेगी, प्रेम संबंधों में सफलता मिलेगी। शुभ रंग सिल्वर कलर। उपाय, पक्षियों को दाना खिलाएं। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों को भाग्य का साथ मिलेगा, पूरे उत्साह से आप काम करेंगे, मित्रों की मदद से लाभ होगा, सेहत को लेकर चिंता रहेगी, ऑफिस में झगड़ा ना करें। शुभ रंग केसरिया। उपाय, हनुमान चालीसा का पाठ करें।
धनु राशि, लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए प्रयास जारी रखें, आपको सफलता मिलेगी, धन की प्राप्ति होगी। प्रॉपर्टी से जुड़ा हुआ कोई अहम फैसला आज आप ले सकते हैं। घर में खुशियां बढ़ेंगी। रिश्तेदारों से मतभेद ना बढ़ने दें। शुभ रंग हल्दी जैसा पीला रंग। उपाय हनुमान चालीसा का पाठ करें। मकर राशि, सरकार से संबंधित काम आपके बनेंगे। लोग आपके कार्य की सराहना करेंगे। मान यश मिलेगा। आय बढ़ाने के लिए अपने प्रयास और तेज करने होंगे। गुप्त चिंताओं की वजह से मन दुखी रहेगा, अपने मन में टेंशन ना पालें। शुभ रंग केसरिया। उपाय मां दुर्गा की आरती करें। कुंभ राशि, रिश्तेदारों से मुलाकात होगी। संघर्ष के बाद धन मिलेगा। मानसिक तनाव घटेगा। सरकारी अधिकारियों से मुलाकात होगी। परिवार से सहयोग प्राप्त होगा। शुभ रंग आसमानी। उपाय शिवलिंग पर जल अर्पित करें। मीन राशि, काम को लेकर व्यस्तता रहेगी। मन की चिंता दूर होगी। विदेश से संबंधित कार्यों में प्रगति होगी। सुख के साधनों पर धन खर्च बढ़ेगा। शुभ रंग क्रीम। उपाय ओम नमः शिवाय का 108 बार जाप करें। अब वक्त है आज के उपाय का। यदि आपके विवाह में बाधा आ रही है तो उस बाधा को दूर करने के लिए ये उपाय करिए। क्या करना है आपको? प्रतिदिन भगवान कृष्ण और राधा जी की आरती करें। मंत्र नोट कर लीजिए, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। इस मंत्र का तुलसी की माला से 108 बार जाप करें। माखन मिश्री का भोग भगवान कृष्ण को लगाएं और प्रसाद बांटें। ये उपाय करना शुरू करिए, बहुत जल्दी विवाह में आ रही बाधाएं दूर होंगी और आपकी मनोकामना पूर्ण होगी। भगवान कृष्ण का आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।